नमस्कार मित्रों PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता, डेना मरियम जी की पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra Ka Pher के अध्याय 24 ऑडियो छिहत्तर में आपका स्वागत करती हूँ। पिछले अध्याय में हमने ईशान के आगमन का वर्णन सुना। आइए अब आगे की कहानी सुनते हैं। ईशान इंद्रप्रस्थ लौट गया। मुझे उसका अभाव बहुत अनुभव हुआ और मेनका ने मुझे प्रसन्न करने के लिए कई उपाय अपनाए। उसकी सेहत में सुधार हुआ था और वह फिर से घर के कार्यों में सहायता करने में सक्षम थी। हम दोनों मिलकर बाजार में खरीदारी करते और परिवार के भोजन की तैयारी की देखरेख करते। मेनका का परामर्श माता से सहायता मांगने के विषय में माता के अपने शब्दों की तरह मेरे मन की अवधारणा में उतर गया। एक भूल जिससे मैं बहुत परिचित थी और मैंने अभी भी कोई प्रयास नहीं किया था कि मैं उस व्यक्ति को ढूंढूं जिसने एक बार मेरे साथ महिला कक्ष में मेरा कमरा साझा किया था। दो महीने बीत गए। महाशिवरात्रि की पूजा की रात केवल एक सप्ताह दूर थी। जब मेनका बच्ची थी, यह उसके परिवार में तब एक महत्वपूर्ण त्योहार था और यह वह एक है जिसे वह हर वर्ष मनाती है, उपवास रखती है, मंदिर जाती है और भगवान शिव का जप करती है। यद्यपि वह लक्ष्मी देवी की भक्त थी, किंतु उसके पिता एक उत्साही शिव भक्त थे और इसलिए उसने परिवार की परंपरा का पालन किया जो उन्होंने निर्धारित की थी। जब हम एक संध्या भोजन के दौरान साथ बैठे थे तो मेनका ने उल्लेख किया कि इस वर्ष हमें एक समीप के गांव में जाना चाहिए। बाजार में प्रातः उसने लोगों को एक प्रसिद्ध संगीतकारों के समूह के बारे में बात करते हुए सुना, जो त्योहार की रात वहां प्रदर्शन करेंगे। मैंने एक उदासीन सिर हिलाया, लेकिन अभिषेक ने उत्साहपूर्वक सहमति दी, कहते हुए कि यह हमारे लिए एक अवसर होगा कि हम परिवार के रूप में एक बाहर की यात्रा करें। मैं जानती थी कि वह उम्मीद कर रहा था कि यह ईशान के प्रस्थान द्वारा मेरे भीतर जोड़े गए रिक्त स्थान से मेरा ध्यान भटका देगा। सुजाता, जितने साल तुम हमारे साथ रह चुकी हो, तुमने कभी शिवरात्रि के उत्सव में भाग नहीं लिया। मेनका ने उत्सुकता से टिप्पणी की। मैंने बड़े होते हुए महादेव के विषय में अधिक कुछ नहीं सीखा। मेरा परिवार केवल नारायण और नारायणी की पूजा करता था।
शिवरात्रि के बारे में कई कहानियाँ हैं, लेकिन मेरी पसंदीदा वही है जिसमें महादेव और पार्वती के विवाह के बारे में बताया गया है। कहा जाता है कि यह इसी रात को हुआ था और जिसमें नारायण और नारायणी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ओह, मुझे यह नहीं पता था। मैंने रुचि के साथ उत्तर दिया। क्या तुमको महादेव और उनकी पहली पत्नी सती की कहानी पता है? हम्म, धुंधली सी। मुझे पता है कि उनके पिता के लगातार महादेव का तिरस्कार करने और तिरस्कार करने के लिए उनके क्रोध में उन्होंने स्वयं को राख में बदल दिया। यह कहानी समझने का एक उपाय है, परंतु मेरी दादी ने मुझे एक और संस्कार बताया। महादेव जानते थे कि सती अपने वर्तमान रूप में अपनी सच्ची शक्ति की प्रकृति को पूरी तरह से समझने में असमर्थ थी, इसलिए उन्होंने उन्हें अपने रूप को विलीन करने की अनुमति दी और वह स्वयं युगों के लिए ध्यान में लीन हो गए, जिससे कि वह उनकी सहायता कर सकें। अंत में सती ने पार्वती माँ के रूप में एक नया रूप धारण किया और उन्होंने महादेव की खोज की, जिससे कि वह दोबारा से उनके साथ एक हो सकें। लेकिन महादेव को पता था कि वह अभी भी अपनी सच्ची प्रकृति की पूर्ण रूप से जागरूकता में नहीं है, इसलिए वह एक दूरस्थ गुफा में गहरे ध्यान में रहे। अगर वह पूरी तरह से जागरूक नहीं हुई तो सती के साथ जो भाग्य हुआ था वही उनके साथ होगा। कुछ देवताओं को पार्वती के अपने स्वामी से विच्छेद के कारण उनके दुख ने बहुत प्रभावित किया और एक देव, कामदेव, विशेष रूप से उनके संघर्ष को सुगम बनाना चाहते थे। उन्हें वास्तविक स्थिति की समझ नहीं थी कि महादेव वास्तव में पार्वती को उनकी शक्ति में लाने की मदद कर रहे थे। उन्होंने भूल से सोचा कि यदि वह महादेव में प्रेम की इच्छा को उत्तेजित कर सके तो वह अपने ध्यान से बाहर निकलेंगे और पार्वती को अपनी पत्नी बनाएँगे। तो कामदेव उस सुनसान गुफा में गए जहाँ महादेव ध्यान में लीन थे। उनकी संगनी रति महादेव को परेशान करने के परिणामों से डरती हुई नारायण और नारायणी को सूचित करने के लिए दौड़ी, जो तुरंत कामदेव को रोकने की कोशिश करने के लिए गए।
लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। कामदेव भगवान शिव के सामने खड़े हो गए और अपनी प्रेम ऊर्जा को उस महान देव के हृदय में निर्देशित करते हुए उन्हें पार्वती की पीड़ा दिखाई, जब वह उन्हें प्राप्त करने का प्रयास कर रही थी। पार्वती ने भी एक सुनसान गुफा में प्रवेश किया था और वे स्वयं कठोर तपस्या में लगी हुई थी। न भोजन कर रही थी, न जल पी रही थी और सो भी नहीं रही थी, लेकिन उन्होंने अभी तक पूर्ण रूप से अपनी पहचान का बोध नहीं किया था, इसलिए अभी उनका एक होने का समय नहीं था। भगवान शिव का पार्वती माँ के प्रति बहुत प्रेम है और जब कामदेव की ऊर्जा उनमें प्रवेश की तो उनकी करुणा जाग गई। अपने ध्यान से असमय निकलते हुए उन्होंने अपनी आँखें खोल दी। कामदेव को देखते ही उन्हें ठीक से समझ में आ गया कि क्या हुआ था। कामदेव ने महादेव और पार्वती माँ के आंतरिक कार्य को बाधित कर दिया था और अब माँ को और अधिक लंबे समय तक और अधिक कठोर तपस्या में लगना पड़ेगा। कामदेव ने स्थिति को गलत समझा था और उन्होंने बिना सोचे समझे कार्य किया था, इसलिए भगवान शिव ने अपने आंतरिक नेत्र से निकलने वाली तीव्र गर्मी और प्रकाश से कामदेव के रूप को जला दिया। रति उस समय गुफा में प्रवेश कर चुकी थी और अपने प्रियजन के रूप के विलय को देखकर उनकी एक गहरी चीख निकल पड़ी। नारायण और नारायणी भी अभी पहुँचे थे। जब कामदेव का रूप विलीन हो रहा था तो नारायणी ने उसकी आत्मा को उठाया और उसे एक छिपी हुई जगह पर विश्राम और उपचार के और उपचार के लिए ले गईं। फिर नारायण ने रति से कहा कि उनके पति को इस लीला में स्थायी रूप से क्षति नहीं होगी, लेकिन स्वर्गीय दुनिया में वापस आने से पहले उन्हें मानव रूप में जन्म लेना होगा। वह दुखी हो गई और उसने कहा कि वह मानव लोक में उनका अनुसरण करेगी। नारायण उसके दुख को शांत नहीं कर सके जब तक उन्होंने पृथ्वी पर उसके और कामदेव के पुनर्मिलन को सुनिश्चित करने का वचन नहीं दिया। उसी समय जब नारायण ने यह वचन दिया था, नारायणी ने कामदेव से कहा कि उसे विश्राम करना होगा जब तक कि रति पृथ्वी पर जन्म नहीं लेती। उस युग में जब मानव प्रेम की प्रशंसा करने वाली नई कला की रचनाएँ बनाई जा रही थीं और तब वह उनके पुत्र के रूप में जन्म लेंगे। मेनका ने अपनी बात रोक दी। मित्रों, कामदेव कहाँ और किसके पुत्र के रूप में जन्म लेते हैं, जानेंगे अगली कड़ी में। आप सबका धन्यवाद।